नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज की इस वीडियो को बेटे ध्यान से देखना और एक एक पॉइंट ध्यान से सुनना, क्योंकि कल जो एनडीए का एग्जामिनेशन होने वाला है उसको अटेम्प्ट कैसे करना है उसकी मैं आपको पर्सनल स्ट्रैटेजी अपनी देने वाला हूं। तो यहां पर एक छोटा सा काम पहले आपको करना पड़ेगा, मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा कैसे आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने चाहिए, धीरे धीरे सारी बातें समझेंगे। तो यहां पर दो काम आपको करने हैं। सबसे पहले ना अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस लिख लेनी है। सबसे पहले अपनी स्ट्रेंथ्स लिख लीजिए और दूसरी तरफ अपनी वीकनेस लिख लीजिए। चैप्टर्स की बात करूं मैं, ठीक है जी। स्ट्रेंथ्स में अपने जितने भी चैप्टर्स आपकी स्ट्रेंथ है, फटाफट से कॉपी पेन लेके आप इसको लिख लेना। उसके बाद जितनी आपकी वीकनेसेस है, जिस चैप्टर्स के आपको लगता है यार सवाल मेरे से गलत हो सकते हैं पेपर में, या जिन पे मेरी अच्छी कमांड नहीं हो पाई है, ठीक है, वो यहां पे लिखने हैं वीकनेस में, और जिन पे अच्छी कमांड है उनके स्ट्रेंथ्स आपने यहां पे लिखने हैं, ठीक है जी। इतना काम करने के बाद अब कल जब आपका पेपर आएगा तो मैंने एक रैंडम यहां पर पेपर खोला हुआ है, ठीक है जी, ये शायद 2020-22 का पेपर है शायद, ठीक है। तो मैंने एक रैंडम यहां पर क्वेश्चन पेपर खोल लिया। अगर मैं इस पेपर को अटेम्प्ट करूंगा, मुझे पता होगी मेरी स्ट्रेंथ्स क्या है, मुझे पता होगी मेरी वीकनेस क्या है। पहले 10 मिनट में कोई सवाल नहीं करने वाला हूं, मैं सिर्फ पेपर को गो थ्रू करूंगा। ध्यान से सुनना कैसे गो थ्रू करना। जैसे मुझे पहला क्वेश्चन दिखा, मुझे नजर आ रहा है एक सवाल पी एंड सी का, मैं पढ़ूंगा नहीं, मैं देखते ही झलक में समझ रहा हूं, हाँ मैंने 4 डिजिट नेचुरल नंबर लिखा है ना, तो पक्का ये सवाल जो है पी एंड सी का, मैं इसको सर्कल करूंगा क्योंकि ये मेरी स्ट्रेंथ के अंदर आ रहा है। अगर पी एंड सी मेरी स्ट्रेंथ है तो अपनी स्ट्रेंथ के अंदर लूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी पी एंड सी का है जी, ये भी मेरी स्ट्रेंथ है, इसको भी लूंगा। इससे अगला भी पी एंड सी लिख लूंगा। इससे अगला फंक्शन है जी, इसको भी कर लूंगा। फिर उससे अगला मैं देखता हूं जी डिटरमिनेंट है, ये भी मेरी स्ट्रेंथ है, लिख लिया। मैट्रिक्स ये भी मेरी स्ट्रेंथ है, कर लिया। ये डिपेंड करता है कि आपकी स्ट्रेंथ और आपकी वीकनेस क्या है। ऐसे सबसे पहले मैं 120 में से ना क्वेश्चंस को सर्कल करूंगा जो मेरी स्ट्रेंथ होंगी उसको। सवाल पूरा नहीं पढ़ना, पहले सर्कल करना है। वीकनेस वाले पोर्शन को भी छोड़ना है, बिकॉज नेगेटिव मार्किंग मुझे नहीं चाहिए पेपर के अंदर ना, मेरे सही भी गलत हो जाएंगे। जो आप तुक्का मारोगे 100% गलत होगा, कल चेक करा दूंगा आंसर की जब दूंगा आपको, बहुत कम चांसेस हैं, समझ रहे हो मेरी बात। तो जो आपकी स्ट्रेंथ है उसको आप सबको सर्कल कर लोगे, वीकनेस को छूंगा भी नहीं। अगर 120 में आपकी स्ट्रेंथ वाले चैप्टर से 70 से 80 सर्कल लग गए, आपका कॉन्फिडेंस शूटअप कर जाएगा। बिकॉज आपको पता है यार 70 से 80 क्वेश्चन मेरे को पेपर में फेमिलियर है। कहीं कई बार ना चीजें कॉन्फिडेंस में फ्लो फ्लो में हो जाती है, आपको सच बता रहा हूं ये बात, ठीक है जी, तजुर्बे से, एक्सपीरियंस से। क्योंकि पेपर के अंदर मैं ये सेम स्ट्रैटेजी लगाता था तो मेरे लिए काम करती थी, आप मेरे स्टूडेंट हो तो ऑब्वियसली आपके लिए भी ये चीजें काम कर सकती हैं, आप इसका इस्तेमाल करें, ठीक है जी। एक एक करके फिर आप क्वेश्चन जब 70-80 सर्कल लग जाए, फिर एक एक करके क्वेश्चन जो सर्कल करे हुए हैं उनको करना स्टार्ट करो। उस 70-80 में से अगर 50 भी तेरे हो गए, तेरा काम डन हो गया।
फिर तू जो तेरी वीकनेस है उसके ऊपर चला जा, सवाल करके देख ले, अगर हो गया आंसर आ गया वेल एंड गुड, नहीं आया तो छोड़ दे, फिर स्ट्रेंथ पे आ जा। 20 में से फिर एक दो सवाल, दो तीन सवाल और हो गए, तेरा काम डन हो गया। मैथ्स में पास होने के लिए 100 120 नंबर बहुत है, और कितने चाहिए, समझे? तो इस तरीके से काम करना है, ठीक है। ये नहीं रैंडम चलो जी सवाल दिखा, अरे यार कई बच्चे गलती ये करते हैं, चैप्टर छोड़ा हुआ है आपने इंटीग्रेशन का, आप उसका सवाल कर क्यों रहे हो, उस पर टाइम वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। और जब आप टाइम वेस्ट करते हो वही सबसे खराब समय होता है आपका पेपर का। क्योंकि मैं आपको हर बार बोलता हूं एनडीए के पेपर में क्वेश्चन करने कौन से हैं, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन छोड़ने कौन से हैं, ठीक है। तो यहां हमने वो छोड़ने वाले पहले स्किप कर दिए 15 मिनट के अंदर, 10-15 मिनट जितना ही लगे, इससे ज्यादा टाइम नहीं लगता। वो आपने सवाल छांट लिए अपनी स्ट्रेंथ में से। अब यार 70-80 में से मेरी स्ट्रेंथ में से मेरे 50 भी हो गए, मेरा काम डन है ना, मैं इतना लोड क्यों लूंगा। सारे क्वेश्चन थोड़ी मेरे लिए बने हैं, सारे क्वेश्चन आपके लिए बने हैं क्या? किसी के लिए भी नहीं बने, वो तो टीचर्स के लिए बने आंसर की देने के लिए। आपने ये काम अपने मोटे दिमाग के हार्ड डिस्क में सेव रखना है और कल देखना ये स्ट्रैटेजी आपके लिए फ्रूटफुल होगी और नीचे आप आगे कमेंट करोगे थैंक यू सर, ठीक है। तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, एक्चुअली उन्हें पता चल जाएगा कि कैसे टास्क परफॉर्म करना है कल वाला पेपर का, ठीक है जी। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, एक मोटिवेशनल वीडियो आप सब लोगों के साथ पब्लिश करूंगा शाम को, आग लगा देगी आपके शरीर के अंदर वो वीडियो, ठीक है। And all the very best for tomorrow. मिलते हैं शाम की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।